जान है तो जहान है, ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आजकल के लोगों को kidney प्रॉब्लम्स होने लगी हैं और अगर kidney सही नहीं रहेगी तो आप भी हेल्दी नहीं रह पाएंगे। kidney प्रॉब्लम्स वैसे कई वजहों से हो सकती हैं, इन्हीं में से एक वजह है हाई creatinine, जिससे kidney डिजीजेस होने का खतरा बना रहता है। इसलिए आज इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे तरीके बताएंगे जिनसे आप बढ़े हुए creatinine लेवल को कम कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप जान लें कि creatinine होता क्या है। तो आपको बता दें कि creatinine वेस्ट प्रोडक्ट है जो खाने में प्रोटीन के डाइजेशन और मसल्स टिश्यू के टूटने से बनता है। इसे ब्लड से केवल kidney ही साफ कर सकती है। वैसे तो हर इंसान में कुछ ना कुछ अमाउंट में creatinine होता है, लेकिन बॉडी में ज़्यादा creatinine बढ़ जाए तो इससे दिक्कतें होने लगती हैं। ऐसे में आज हम आपको कुछ ऐसे ही तरीकों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनसे आप हाई creatinine को कम कर सकते हैं। आइए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो में फटाफट से वो तरीके जान लेते हैं। तेजी से creatinine कम करने के पहले तरीके में फाइबर शामिल है। creatinine कम करने के लिए आप फाइबर खाना शुरू कर सकते हैं। इसके लिए आप अपनी डाइट में फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, होल ग्रेन्स शामिल करें। इससे creatinine कम करने में मदद मिलेगी। इसी में अगले नंबर पर हर्बल टी आती है। हर्बल टी kidney में ज़्यादा यूरिन प्रोड्यूस करती है। इसे पीने से बॉडी में मौजूद हाई creatinine बाहर निकलने लगता है। वहीं creatinine को कम करने के एक तरीके में पानी भी शामिल है। शायद आप ये बात नहीं जानते होंगे कि डिहाइड्रेशन के चलते बॉडी में creatinine लेवल बढ़ने लगता है। पानी की कमी से यूरिन भी कम निकलता है, जिससे बॉडी से creatinine बाहर नहीं आ पाता। ऐसे में बॉडी को हाइड्रेट रखकर ही आप हाई creatinine को बॉडी से बाहर निकाल पाएंगे। वहीं इसमें अगले नंबर पर नेटल लीफ आती है। नेटल लीफ आपकी बॉडी में मौजूद हाई creatinine को बाहर निकाल सकती है। इसे आप चाहें तो सप्लीमेंट के तौर पर या चाहें तो चाय की तरह भी पी सकते हैं। तो जैसा कि आपने वीडियो में जाना कि हाई creatinine को किन तरीकों से कम किया जा सकता है, फिर भी इन तरीकों को अपनाने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछ लें, वरना आपको प्रॉब्लम्स भी आ सकती हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम आपसे मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।